सिभिय सिख क्लास नाइन बैत पारेश करवाल सर के बूग का यह कुश्चन एकसरसाइस 12C और कुश्चन नमर 4 है यह इस कुश्चन में ABCD एक सैक्लिक कॉर्रिलेटरल है लेकिन यहां पर एक लाइन की इसका नाम हम लोग कुछ दे देते हैं तो सबसे पहले हम लोग ABCD सैक्लिक कॉर्रिलेटरल में एंगल EDC इसको फाइंड कर लेते हैं सिंस ABCD एक सैक्लिक कॉर्रिलेटरल में अपोजित अंगल का संग वनेटी देडरी होगा यालिकी देर्फोल अंगल ABC plus angle ये एवालब EDC, angle ADC is equal to 180 degree ABC के जगा पहब लोग 92 huge कर यह हैं तो इसको 92 degree ब्स अंगल ADC is equal to 180 degree therefore angle ADC is equal to 180 degree minus 92 degree अब इसको सब्चेक्ट करते हैं 0 to 8 और यहां 779 8 88 degree हमको यह angle find होता है अब CD line AE के परलल है तो यह angle और यह angle alternate angles हमें and CD is parallel to AE since CD is parallel to AE therefore angle DAE DAE is equal to angle ADC इसका रिजन लिखेंगे alternate angles alternate angles इक्कोल होते हैं इसका मतलब ATC का वहलो 88 है तो DAE therefore angle DAE is equal to 88 degree इसका मतलब यह angle 88 find हो गया अब जब यह angle find हो गया तो हम लोग angle DAF find करते हैं now angle DAF is equal to DAF के और यह और अगल होगा या याने angle DAE angle DAE plus angle EAF or DAE 88 or EAF 20 तो एती एट, प्लस ट्वइंटी इस एकल टो 100 इप्ट दिनि, अजैसा हम्लोग चांगते हैं, कैसी भी सैलिक कॉpriORreutorgan 스타일 का अगर हम प्रोडिश कर देंगां किसी भी साइट नेचर को complex का प्रोडिश कर देंगांक है तो यह जो exterior angle होगा यह सामरी के opposite interior angle की equal होता है तो यहाँ पर यह जो exterior angle है यहाँ पर BA side को produce किया गया यहाँ तक तो यह BA side से जुड़ा हुआ angle की वाला यानि की angle DAF हम लिखेंगे therefore angle DAF is equal to सामरी के opposite interior angle BCD angle BCD और DAF हम लिखेंगे 108 तो यही इसका आशर होगा angle BCD is equal to 108